तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो उन लोगों के लिए यूज़फुल होने वाला है जिनका एज 18 से कम है। और हाँ, अगर आप 18 से ज़्यादा भी है तब भी आप इस तरीके से अकाउंट को खोल सकते हैं। तो वीडियो बहुत ही कमाल की होने वाला है उन लोगों के लिए जिनका एज 18 से कम है, क्योंकि इसमें जो ट्रिक मैं बताने वाला हूँ, अगर आप उस ट्रिक को फॉलो करते हो आपका अकाउंट तो ओपन होगा ही, साथ ही आपको एटीएम मिलने वाला है, आप यूपीआई कर सकते हो, ऑनलाइन सारा ट्रांजैक्शन कर सकते हो। इसी एक ऐप के थ्रू आप सारा कुछ कर पाओगे। और ये जो अकाउंट है कम्प्लीटली जीरो बैलेंस अकाउंट है। इस अकाउंट में आपको मंथली कोई भी एवरेज बैलेंस मेंटेन करने की जरूरत नहीं पड़ता है। और इस अकाउंट को आप दूसरा किसी भी यूपीआई ऐप जैसे फ़ोन पे हो गया, गूगल पे हो गया, पेटीएम, हर जगह पे यूज़ कर सकते हो और सारा ट्रांजैक्शन कर सकते हो। तो चलिए वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करते हैं। उससे पहले वीडियो को अभी अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो लाइक करें, चैनल पर पहली दफ़ा विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए वीडियो में आगे का प्रोसेस शुरू कर लेते हैं। तो इस जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट को ओपन करने के लिए पहले आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है। उसके बाद India post payment bank की जो ऑफिशियल एप्लीकेशन है उसको डाउनलोड कर लेना है। इसका जो लिंक है वीडियो का डिस्क्रिप्शन में है, उस पर क्लिक करके डायरेक्ट आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपके सामने जो भी परमिशन मांगेगा उसको अलाउ कर देना है। तो परमिशन अलाउ करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको ओपन your account now इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही आपके सामने ये वाला इंटरफेस आएगा, तो आपको यहाँ पे नो कर देना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। उसके बाद account type automatically digital saving account पर रहेगा, तो आपको इसे ऐसे रहने देना है। उसके बाद आपका पैन कार्ड का नंबर यहाँ पे डाल देना है। देखो, अगर आपका एज अठारह से कम है तो आपके पास पैन कार्ड नहीं होगा, तो ऐसे में आपका मम्मी पापा का पैन नंबर यहाँ पे डाल देना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट आपका मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी भेज दिया जाएगा। ओटीपी को यहाँ पे डालेंगे और यहाँ पे सबमिट पर क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट आपको यहाँ पे अपना केवाईसी को कंप्लीट करना होगा। इसके लिए आपका आधार कार्ड को आप यहाँ से स्कैन भी कर सकते हैं या फिर अपना आधार नंबर खुद डाल सकते हैं या फिर आप आधार वर्चुअल आईडी भी डाल सकते हैं। तो चलिए हम लोग यहाँ पे आधार नंबर पे सिलेक्ट करके यहाँ पे आधार नंबर डाल लेते हैं और इसी आधार नंबर को आपको यहाँ पे री इंटर करके कंफर्म कर लेना है। उसके बाद नीचे जो दो बॉक्स है इसको आपको टिक लगा देना है। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पे सबमिट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट आपका आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक किया हुआ रहेगा उस मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी को आपको यहाँ पे डालना है। उसके बाद सिंपली सबमिट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट यहाँ पर अकाउंट ओपनिंग करने का फॉर्म आ जाएगा। तो पहला स्टेप में आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन भर देना है। इसके लिए आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका रियल नेम यहाँ पे शो हो जाएगा। यहाँ पे आपका आधार नंबर आ जाएगा, आपका फोटो कॉपी भी यहाँ पे आ जाएगा, जो कि बैंक ने ऑटोमेटिकली आपका आधार कार्ड से ले लिया है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन मिसिंग है उसको भर देना है, जैसे कि आपका मादर्स मेडन नेम, आपका माता का शादी से पहले जो नाम था उसको यहाँ पे डालेंगे। यहाँ पे अपना हस्बैंड्स नेम या फिर वाइफ का नाम डालेंगे। अगर आप सिंगल है तो इसको खाली भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद आपका मादर्स नेम यहाँ पे डालेंगे, फादर्स नेम यहाँ डालेंगे, ईमेल आईडी यहाँ पे दे देंगे।
और इस ये सब इन्फॉर्मेशन भरने के बाद सिंपली सेव पर क्लिक कर देंगे। तो चलिए मेरा इन्फॉर्मेशन यहाँ पे भर के सेव पर क्लिक कर देता हूँ। सेव पर क्लिक करने के बाद आपका पर्सनल इन्फॉर्मेशन में यहाँ पे ग्रीन टिक आ जाएगा। उसके बाद आपका पेन और कम्युनिकेशन एड्रेस यहाँ पे डाल देना है। इसके लिए आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका परमानेंट एड्रेस आ जाएगा और नीचे आपको कम्युनिकेशन एड्रेस पूछा जा रहा है। अगर ऊपर जो एड्रेस है यही आपका कम्युनिकेशन एड्रेस रखना चाहेंगे तो इसे टिक करके रख देना है। अगर आपका कम्युनिकेशन अलग रखना चाहते हैं तो इसको अनटिक करके कम्युनिकेशन एड्रेस भर देना है। तो चलिए मेरा जो परमानेंट एड्रेस है यही मेरा कम्युनिकेशन एड्रेस रखना चाहूँगा तो इसको टिक रहने देना है। उसके बाद सिंपली सेव पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे दोनों जो बॉक्स है ये ग्रीन टिक आ गया है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे नॉमिनी डिटेल्स भर देना है। तो यहाँ पर अगर आप नॉमिनी ऐड करना नहीं चाहते हैं तो नो पर टिक लगा के सेव कर देंगे। अगर आप नॉमिनी ऐड करना चाहते हैं तो येस पर टिक लगाएंगे। उसके बाद नॉमिनी का नाम यहाँ पे डालेंगे, नॉमिनी का डेट ऑफ बर्थ इस कैलेंडर से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद नॉमिनी के साथ आपका क्या रिलेशनशिप है इस पर क्लिक करके सेलेक्ट कर लेंगे। नॉमिनी का एड्रेस और पिन कोड यहाँ पे डाल के सिंपली सेव पर क्लिक कर लेंगे। तो आप, आप यहाँ पे देख सकते हैं तीनों ऑप्शन में ग्रीन टिक आ गया है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे एडिशनल इन्फॉर्मेशन भर देना है। इसके लिए आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद नेशनलिटी पे इंडियन पे ऑटोमेटिकली रहेगा। नेक्स्ट आपको यहाँ पे मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करना है। अगर आप शादीशुदा हो तो मैरिड पे सेलेक्ट करेंगे, अनमेरिड हो यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, डिवोर्स विडो ये सब का ऑप्शन भी आपको दिया जाता है। तो इस पर सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे ऑक्यूपेशन टाइप सेलेक्ट करना है, यानी आप क्या काम करते हो, बिजनेस, एग्रीकल्चर, यहाँ पे रिटायर, सैलरी, सब तरह का ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है। और यहाँ पे आप अदर्स पे भी सिलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको यहाँ पे ग्रॉस एनुअल इनकम, अपना साला, सालाना कितना कमाई है उसको यहाँ पे सेलेक्ट कर देना है। उसको सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे एजुकेशनल लेवल सेलेक्ट करना है, आपका पढ़ा लिखा कितना किए हो। यहाँ पे matriculation, graduate, under graduate, post graduate का ऑप्शन दिया गया है। नेक्स्ट आप यहाँ पे are you politically expose person, अगर आप पॉलिटिक्स से जुड़े हुए हो तो येस पर सेलेक्ट करेंगे। अगर आप पॉलिटिक्स से आपका कोई लेना देना नहीं है तो नो पे सेलेक्ट करके यहाँ पे सिंपली सेव पर क्लिक कर देंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे चार स्टेप कंप्लीट हो चुका है। अभी आपको यहाँ पे अकाउंट इन्फॉर्मेशन दे देना है, जैसे कि यहाँ पे रिक्वायर्ड एंड अकाउंट स्टेटमेंट, अगर आपको अकाउंट स्टेटमेंट चाहिए तो आपको येस पे सिलेक्ट कर लेना है, आपको बिल्कुल चाहिए। नेक्स्ट आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे आपका जो अकाउंट का स्टेटमेंट है वो किस तरह से आप लेना चाहेंगे, ऑनलाइन लेना चाहेंगे तो इस पर सेलेक्ट करेंगे, पोस्टल लेना चाहेंगे तो इस पर सेलेक्ट करेंगे। तो हम जो है ऑनलाइन सेलेक्ट कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको यहाँ पे डीबीटी मैपिंग का ऑप्शन दिया जाता है। ये जो पार्ट है बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। तो यहाँ पे अगर आपको सरकार द्वारा कोई भी फंड हो, कोई भी योजना का पेमेंट हो, कोई भी स्कॉलर हो, अगर आपको आधार कार्ड में सेंड किया जाता है, अगर आप चाहते हैं कि वो फंड आपका डायरेक्टली इस अकाउंट में रिसीव हो तो आपको यहाँ पे I agree to receive DBT in ये जो ऑप्शन है इसको सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप चाहते हैं कि आपका जो पहले जो पेमेंट का प्रोसेस था वो कोई भी चेंज ना हो तो यहाँ पे जो है no I don't want to change DBT mapping इस ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ पे जो I agree का बॉक्स है इस पर टिक लगाएंगे और सिंपली यहाँ पे सेव पर क्लिक कर देंगे। इतना करते ही आपका जो अकाउंट ओपनिंग फॉर्म है वो कम्प्लीटली यहाँ पे फिल हो चुका है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे सिंपली कंटिन्यू कर लेना है।
नेक्स्ट आपको यहाँ पे बैंकिंग का जो ऑप्शन है, अगर आपको मोबाइल बैंकिंग फैसिलिटी चाहिए तो इसको टिक लगाना है, SMS banking, miss call banking, ये सब आपको चाहिए तो इसको टिक लगा देना रहना है। उसके बाद आपने अभी तक जितना भी इन्फॉर्मेशन भरा है सब आपको यहाँ पे दिख जाएगा। नीचे नीचे स्क्रॉल करके आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे अगर आपका कोई भी डिटेल्स गलत है तो आप यहाँ पे जो पेन का ऑप्शन है इस पर क्लिक करके इसको एडिट कर सकते हैं। यहाँ पे सभी इन्फॉर्मेशन चेकआउट करने के बाद आपको यहाँ पे सिंपली कंफर्म पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट आपका आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक फाइनल ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी को आप यहाँ पे डालेंगे और सिंपली सबमिट पर क्लिक कर देंगे। तो आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। यहाँ पे आपका अकाउंट नंबर और कस्टमर आईडी मिल जाएगा। तो अंडर 18 वाले आप ध्यान से देखना। अगर आपका इस तरह से अकाउंट ओपन नहीं होता है तो मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा। तो चलिए वो ट्रिक मैं बाद में बताता हूँ, पहले बताता हूँ कि किस तरह से आपको यहाँ पे जो है ट्रांजैक्शन करना है। तो फाइनली आप यहाँ पे देख सकते हैं अकाउंट आपका सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है। यहाँ पे आपका कस्टमर आईडी दिख जाएगा, उसके बाद आपका अकाउंट नंबर यहाँ पे शो हो जाएगा। तो आपका जो अकाउंट है सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है। तो यहाँ पे आप इसका स्क्रीनशॉट मार के भी रख सकते हैं। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे गो टू होम पे जा, जा चले आना है। यहाँ पे आपका लॉगिन नाउ पर क्लिक करके आपका अकाउंट नंबर यहाँ पे डाल देना है और कस्टमर आईडी यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद आपका डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डाल के उसके बाद आपका मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल देना है। तो रजिस्टर पर क्लिक करके आपका मोबाइल बैंकिंग पे लॉगिन हो जाना है। रजिस्टर पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक एम पिन क्रिएट कर लेना है। कोई भी एम पिन आप यहाँ पे डाल सकते हैं और इसी एम पिन को दोबारा यहाँ पे डाल के कंफर्म कर लेना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे सेट एम पिन पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट आपका मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी भेज दिया जाएगा। ओटीपी को आप यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद सिंपली यहाँ पे सबमिट पर क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली। तो इस इसके बाद आपको यहाँ पे लॉगिन पर क्लिक कर देना है। लॉगिन पर क्लिक करते ही आपका जो एम पिन अभी अभी आपने क्रिएट किया है उसको यहाँ पे डाल देना है। उसको यहाँ पे डालते ही आप सक्सेसफुली यहाँ पे अपना मोबाइल बैंकिंग ऐप पे लॉगिन हो जाएंगे। तो यहाँ से आप अपना मोबाइल बैंकिंग का सारी सुविधा ले सकते हैं। एक मोबाइल बैंकिंग ऐप पे जितना भी फैसिलिटीज़ मिलता है सभी फैसिलिटीज़ आपको यहाँ पे दिया जाता है। जैसे कि आप इस पर क्लिक करके अपना बैलेंस को शो करा सकते हैं, इस पर क्लिक करके आप अपना मिनी स्टेटमेंट मंगा सकते हैं, इस पर क्लिक करके ऑनलाइन पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। आप चाहे तो किसी का कॉन्टैक्ट नंबर पे पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं, आप किसी का भीम यूपीआई आईडी पे पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं, किसी का अकाउंट नंबर पे भी आप पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको बहुत सारा फैसिलिटी दिया जाता है। इस पर क्लिक करके रिक्वेस्ट मनी पर आप किसी से पैसे के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हैं। इस पर क्लिक करके आप अपना अकाउंट का ट्रांजैक्शन देख सकते हैं, कितना पैसा आया कितना पैसा गया। उसके बाद आप इस पर क्लिक करके आप किसी का क्यूआर कोड स्कैन करके पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं, जैसे कि फ़ोन पे गूगल पे में होता है। तो इस तरह से आप इसका सुविधा ले सकते हैं। इस पर क्लिक करके आप अपना क्यूआर कोड को शो करा सकते हैं, जैसे कि फ़ोन पे गूगल पे में होता है। तो गाइस एक मोबाइल बैंकिंग ऐप पे जितना भी फैसिलिटीज़ दिया जाता है सभी फैसिलिटीज़ आपको इस बैंक में दिया जाता है। उसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे आपको एक डेबिट कार्ड का ऑप्शन दिख जाएगा। इस पर क्लिक करके आप अपना वर्चुअल डेबिट कार्ड का नंबर देख सकते हैं। इस वर्चुअल एटीएम कार्ड का यूज़ करके आप इस अकाउंट को फ़ोन पे, गूगल पे और पेटीएम में भी चला सकते हैं। तो इसका यूज़ करके आप ऑनलाइन शॉपिंग वगैरह कर सकते हैं। तो अंडर 18 वाले अगर आपका अकाउंट इस तरीके से ओपन नहीं होता है तो आपको एक काम करना है, अपना मम्मी पापा का आधार पैन नंबर डाल के और अपना मोबाइल नंबर डाल के अकाउंट को ओपन कर लेना है। उसके बाद आप सारा ट्रांजैक्शन कर पाओगे। अभी यही एक ऑप्शन है, जैसे अंडर एट्टीन वाले के लिए कुछ अपडेट आता है सबसे पहले मैं आपको वीडियो ला दूंगा। तो आज का वीडियो को यही समाप्त करते हैं। Thank you guys.